हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, अगर आपका आधार कार्ड कहीं पे खो जाता है या गुम हो जाता है और आधार कार्ड का नंबर भी आपको नहीं पता है, तो किस तरीके से आप आपके आधार कार्ड की जो वेबसाइट है वहां से UIDAI की वेबसाइट से आप अपने आधार कार्ड को वापस से ले सकते हो, अगर आपका आधार कार्ड का नंबर भी अगर आपको पता नहीं है तो ठीक है। और अगर आपको आधार कार्ड की अभी बेहद ज़रूरत है, आप कहीं पर घर पर रख के आ गए हो या आपका आधार कार्ड कहीं खो गया है और आपको नया आधार कार्ड निकालना है, तो आपको सिर्फ एक ट्रिक का इस्तेमाल करना है जिसके ज़रिए से आप अपने आधार कार्ड का नंबर पता कर सकते हो और आप अपने आधार कार्ड को download भी कर सकते हो। अगर आपको नंबर याद भी नहीं रहेगा ना, तब भी मैं आपको यहाँ पे ये जो इनकी ऑफिशियल जो आधार कार्ड की वेबसाइट है UIDAI, ये वेबसाइट है, ये आधार कार्ड की वेबसाइट से आप बहुत आसानी से अपने आधार कार्ड का अगर नंबर भी, आधार कार्ड का नंबर भी भूल जाओगे ना, तो भी आप अपने आधार कार्ड को download कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अभी तक आपने मेरे Anam Logic चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों आपको सिंपल से क्या करना है पता है क्या, सबसे पहले तो उनकी वेबसाइट है वहां पे आपको चला जाना है। जैसे गूगल क्रोम में मैं चला जाऊंगा और यहाँ पे मैं सर्च करूंगा UIDAI की वेबसाइट पे, ये इनकी आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको चला जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है, आपकी जो लैंग्वेज है वो सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों ये अपने जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना वहाँ पर ये लेके चला जाएगा। ये वेबसाइट थोड़ी लोडिंग होती है तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है। दोस्तों ये वेबसाइट ओपन हो गई है, तो सिंपल सा मैं स्क्रॉल करूंगा। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे जो आधार सर्विसेज लिखा हुआ है ना, इसके ऊपर आपको चला जाना है। आधार सर्विसेज के ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे रिट्रीव आधार जो लिखा हुआ है ना, यानी कि lost your Aadhaar number retrieve it here on your registered mobile number, यानी कि अगर आप आपका आधार कार्ड खो भी जाता है ना तो भी यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो सिंपल सा दोस्तों इसके ऊपर मैं क्या करूंगा, क्लिक कर दूंगा। रिट्रीव आधार के ऊपर मैं क्या करूंगा, क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद अब ये आपको जो नाम तो आपको याद रहेगा, नाम तो इंसान भूलता नहीं है। तो सिंपल सा दोस्तों यहाँ पे आपको है ना अपना नाम डाल देना है। mobile number डालने के बाद अगर mobile number नहीं है तो अपना ईमेल आईडी डालिए आप यहाँ पे, ठीक है। तो सिंपल सा mobile number और ईमेल आईडी डाल के और यहाँ पे कैप्चा को फिल करिए। चलिए करके दिखाता हूँ मैं।
दोस्तों यहाँ पे मैंने मेरा नाम डाल दिया, फोन नंबर डाल दिया, कैप्चा डाल दिया और उसके बाद ओटीपी भी यहाँ पे आ गया। देखिए सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करता तो ओटीपी यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं क्या करूंगा, ओटीपी डाल दूंगा। ओटीपी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे मुझे क्या करना है, सिंपल सा सबमिट कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सबमिट कर दूंगा। जैसे ही सबमिट कर दूंगा तो यहाँ पे वो बोल रहा है कि मेरा जो आधार कार्ड है वो मेरे रजिस्टर्ड mobile number पर सेंड कर दिया गया है। ऊपर की तरफ भी आप देख सकते हो कि मेरा आधार कार्ड यहाँ पे सेंड हो गया मेरे mobile number पर। तो दोस्तों इस तरीके से आप क्या कर सकते हो कि अपने अगर आधार कार्ड आप घूम जाते हो, नंबर भी याद नहीं है, तो वो आप अपने मोबाइल पे इस तरीके से अपने आधार कार्ड को ले सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। देखिए मैसेज आ गया, मुझे मेरा आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे मुझे मिल गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा और आपका आधार कार्ड अगर आपको मिल जाता है तो मेरे चैनल Anam Logic को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.